हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग? ये वीडियो स्पेशली उन बच्चों के लिए है जो क्या है सीए फाउंडेशन के जून 22 एग्जाम में अपीयर होने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है हमारा जो पेपर नंबर वन है Accounts का, ये होता है सब्जेक्टिव। सब्जेक्टिव मतलब रिटर्न, ठीक है जी। अब इसमें मैं बहुत कुछ इंपॉर्टेंट बातों की चर्चा करने वाला हूँ। सब्जेक्टिव है, अब बहुत सारे चैप्टर आप लोग समझते हो कि हमने फाउंडेशन के जो हैं वो प्लस वन में भी कर रखे हैं, बहुत सारे चैप्टर प्लस टू में कर रखे हैं और कुछ कुछ चैप्टर हैं जो बिल्कुल नए हैं, है ना, थोड़े से, तो इसलिए बहुत आसान है, आसानी से ऐसे ही हम मार्क्स ले जाएं, जो एक्चुअली में रियलिटी में पॉसिबल नहीं हो पाता जब आपका रिजल्ट आता है। अदरवाइज जो मैक्सिमम स्टूडेंट हैं 50, 55, 60 इससे ऊपर क्रॉस नहीं कर पाते। कारण क्या है इसके पीछे? इंटेलिजेंट स्टूडेंट भी मैक्सिमम इससे ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाते। कारण क्या है इसके पीछे? कारण बहुत सारे हैं। कारण हैं कुछ बहुत ज़्यादा बेसिक मिस्टेक्स, बहुत ज़्यादा basic mistakes. Basic mistake paper करने में नहीं, वो तो गलतियां होती हैं, वो चलो उसके लिए हम अभी इस लेक्चर में बात नहीं करेंगे। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कि क्या गलतियां हो रह जाती हैं जिसकी वजह से हम लोग अच्छा और आसान पेपर, आसान पेपर आते हुए भी सेवेंटी एटीज़ की लाइन में भी नहीं पहुंच पाते, जो कि प्लस टू वगैरह में हम लोग नाइन्टी एट, नाइन्टी सेवन आ जाते हैं। तो क्या यहाँ पर नहीं आते Accounts में? बिल्कुल आते हैं जी, बहुत सारे हमारे स्टूडेंट्स के बच्चों के मार्क्स आते हैं, है ना। नॉर्मली लास्ट अटैम्प्ट में ही बहुत सारे बच्चों के एट्टी प्लस मार्क्स आए हैं। अब उन्होंने ऐसा क्या एक्स्ट्रा किया जो आपका रह जाता है, जो मोस्टली बच्चों का रह जाता है? कारण क्या है इसके पीछे? कारण सबसे पहला है, आप लोग थ्योरी पोर्शन को, थ्योरी पोर्शन को थोड़ा सा, थोड़ा सा क्या बहुत इग्नोर कर जाते हो। थ्योरी पोर्शन को बहुत ज़्यादा इग्नोर कर जाते हो। जैसे कि आपको पता होगा दो दो नंबर के एक छः क्वेश्चन एक आते हैं बारह नंबर के, और एटलीस्ट एटलीस्ट एक क्वेश्चन चार नंबर का जरूर आता है, ठीक है। कई बार दो भी आ जाते हैं। मतलब सोलह से बीस नंबर की थ्योरी आनी है जो आपको कॉन्सेप्चुअली आपको समझ आनी चाहिए, उसका आंसर सही तरीके से देना आना चाहिए। उसकी आप प्रिपरेशन करके नहीं जाते, आप सोचते हो ट्रू फॉल्स विद एक्सप्लेनेशन है तो ट्रू फॉल्स के तो नंबर मिल ही जाएंगे, एक्सप्लेनेशन कोई बात नहीं, कुछ ना Accounts इतना अच्छे से आता है, कुछ भी आंसर दे देंगे, जिसकी वजह से स्कोर नहीं आ पाते, ठीक है, जिसकी वजह से स्कोर नहीं आ पाते। पहला कारण, थ्योरी को अच्छे तरीके से पढ़िए अगर आप एटी नाइन्टीज़ की लाइन में मार्क्स लेना चाहते हो, नंबर एक। दूसरा कारण, दूसरा कारण।
प्रेजेंटेशन। दूसरा सबसे बड़ा कारण होता है प्रेजेंटेशन। हम लोग प्रेजेंटेशन की तरफ फोकस ही नहीं करते, ध्यान ही नहीं करते कि प्रेजेंटेशन में होता क्या एक्चुअली में। प्रेजेंटेशन में कि आपको जो सम है जिस तरीके से मांगा गया है उसी तरीके से प्रेजेंट करिए। मान लीजिए फाइनल अकाउंट का क्वेश्चन है, trading P and L balance sheet मांगी है, उसके अलावा जो आपको नोट्स हैं, कैलकुलेशंस हैं, वो वहीं पर मत दिखाइए, उसके लिए अलग से नोट बनाइए, अलग से वर्किंग नोट बनाइए, कैलकुलेशन दिखाइए और वहाँ पे नंबर लिखिए, ठीक है ना, वहाँ पर नंबर लिखिए। मान लीजिए कोई सेल के रिलेटेड एडजस्टमेंट थी, तो सेल की एडजस्टमेंट यदि एक, अगर एक आधी है, सिंगल है, तो ट्रेडिंग अकाउंट में ही कर दीजिए। अगर, अगर तीन चार एडजस्टमेंट्स हैं तो वर्किंग नोट बनाइए, वहाँ पर लिखिए वर्किंग नोट नंबर वन, और जब सेल बाय सेल लिखोगे ट्रेडिंग अकाउंट में, ब्रैकेट में लिख दो नोट वन। ये इसको बोलते हैं प्रेजेंटेशन, है ना, कि मतलब साफ सुथरी अच्छे तरीके से कि देखने वाले को मज़ा आए चेक करने में। नंबर तीन, तीसरी गलती क्या होती है हमारी, हैंड राइटिंग पे इम्प्रूवमेंट नहीं करते, खास करके बॉयज़। क्या हैंड राइटिंग भी मैटर करती है? बिल्कुल करती है, हैंड राइटिंग ज़रूर मैटर करती है, दोनों पेपर वन में भी पेपर टू में भी। इसलिए कोशिश कीजिए अच्छे से अच्छे जो आपको पेन अच्छा लगता है जिससे हैंड राइटिंग इंप्रूव हो सकती है, खास करके पहले एक घंटे के पेपर में हैंड राइटिंग बहुत ज़बरदस्त होनी चाहिए, जिससे क्या है इंप्रेशन बनता है चेक करने वाले के ऊपर, ठीक है जी। चौथा, अगर आप बात करो कि हम लोग प्रैक्टिकल में एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, देखिए ना, प्रेजेंटेशन तो है ही है, हैंड राइटिंग तो है ही है, इसके साथ साथ हमें सिलेक्शन, सिलेक्शन किस तरीके से करनी है क्वेश्चंस की, ये पहले ही आप सोच के चलिएगा कि मुझे ये चैप्टर अच्छे तरीके से आता है तो इन चैप्टर पे मुझे पहले जाते सर ही सम करने हैं, ठीक है ना, सम इसी क्वेश्चन के करने, इसी चैप्टर के करने, क्योंकि यहाँ पर मुझे बहुत अच्छे से पकड़ बनाई हुई है, ठीक है। सिलेक्शन बहुत मैटर करती है। और लास्ट है कि हम लोग जब क्वेश्चन कर रहे होते हैं एग्ज़ाम में, एग्ज़ाम में क्वेश्चन कर रहे होते हैं तो आपको पहले ही पता होना चाहिए कि मेरे को ये चैप्टर में ये ये Accounts बनने वाले, ये ये अपना चीज़ें बनने वाली हैं, ठीक है। इस तरीके का मान लीजिए क्वेश्चन आएगा तो ये कोई रट्टेबाजी नहीं होती है ना, इस तरीके का क्वेश्चन आएगा, इमेजिनेशन बना के रखिए, पहले ही इमेजिनेशन बना के रखिए, ठीक है ना।
इमेजिनेशन किस चीज़ की, कि अगर इस टाइप का मान लीजिए शेयर कैपिटल है, शेयर कैपिटल में आपको लगता है कि हाँ एक होता है नॉर्मल केस, एक होता है जो फॉरफीचर वाले केसेस होते हैं, एक होता है ये मिक्सचर जो चीज़ें होती हैं, है ना, जिसमें क्या है प्रोराटा में ही, प्रोराटा में जो एप्लीकेशन है ज़्यादा आ चुकी है, प्रोराटा का केस है, प्लस अलॉटमेंट में फेलियर है, ठीक है, प्लस डिफ़ॉल्ट हो गया है और डिफ़ॉल्ट करके फॉरफिट कर, फॉरफिट कर लिए गए हैं शेयर, ठीक है। तो मतलब क्या है, आपको इमेजिन पहले ही पता हो कि हाँ इस तरीके का क्वेश्चन आएगा तो मुझे ये ये वर्किंग नोट बनाने पड़ेंगे, तो पहले ही पेज जो है, पेज जो है उसी हिसाब से मैंने छोड़ी हो। तो इन बारीकी चीज़ों के ऊपर अगर आप ध्यान देते हो तो मैं आपको डेफिनेटली श्योर होकर कह सकता हूँ हंड्रेड परसेंट कि आपके मार्क्स बड़े ही ईजिली सेवेंटी, एट्टी, नाइन्टीज़ की लाइन में है। ठीक है बच्चों, उम्मीद करता हूँ अच्छे से आपको ये चीज़ें समझ आई होंगी। ठीक है, अगर अच्छे से समझ आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को Subscribe करना और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। बने रहिए हमारे साथ।